आज की रेसिपी आप सभी को बहुत पसंद आने वाला है। एकदम kurkura nasta सिर्फ पाँच मिनट में बन के तैयार हो जाएगा। तो इसे बनाने के लिए बाहर से कुछ भी सामान लाने की ज़रूरत नहीं है, घर में जो सामान है उसी से ये बन जाता है। तो चलिए इसे बनाना कैसे है वीडियो में देख लीजिए। तो potato pop corn बनाने के लिए मैं चार आलू रखी हूँ। ये कच्चा आलू है तो इसका छिलका मैं निकाल देती हूँ। आलू को मैं पहले ही धो के रखी हूँ और इसका छिलका निकाल के इसको पानी में हम डाल देंगे ताकि आलू काला ना पड़े। अब हम आलू को घीस लेंगे। तो आलू को घीसने के लिए आपके पास मोटे वाले ग्रेटर है तो उससे भी ग्रेट कर सकते हैं और पतले वाले हैं तो पतले वाले से भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैं पतले वाले से ही ग्रेट कर लेती हूँ। आलू को ग्रेट करने के बाद अब हम इसको धो लेंगे। तो दो तीन बार आप इसे धो के निकाल लीजिएगा ताकि आलू का स्टार्च सारा निकल जाए। तो इसमें पानी डाल के इस तरीके से मुट्ठी से छान के आप इसे निकाल लीजिए। आप इसे तब तक धोइए जब तक कि इसका ये पानी जो है गंदा दिख रहा है, ये साफ़ पानी ना दिखने लगे। मैं तीन बार आलू को धो ली थी। तो अब आप देखिए इसमें पानी डाल रही हूँ तो एकदम साफ़ पानी दिख रहा है। अब इसमें बिल्कुल भी स्टार्च नहीं दिख रहा है। तो अब हम इसको बढ़िया से गार के इसको छान लेंगे ताकि इसमें एक्स्ट्रा पानी ना रहे। तो आप इस प्रोसेस को कपड़े में भी डाल के कर सकते हैं। इस तरीके से बढ़िया से निचोड़ के आप आलू को निकाल लीजिए। ये देखिए इस तरीके से मैं निकाल ली। अब मैं इसमें दो चम्मच जितना कॉर्न स्टार्च डाल रही हूँ। आप चाहे तो इसकी जगह पे मैदा भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर, थोड़ा सा चिल्ली फ्लेक्स, आधा चम्मच चाट मसाला डाल दिए हैं। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल रहे हैं। आधा चम्मच हम इसमें गरम मसाला डालेंगे और थोड़ा सा हम इसमें पिज़्ज़ा सीजनिंग डालेंगे, इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। अब हम इस सारे चीज़ों को अच्छे से मिला लेते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है, बहुत कम ही मसाले में बहुत बढ़िया यह बनता है। इस तरीके से आप इसे मिक्स करिएगा, बहुत ज़्यादा ज़ोर से दबा के नहीं मिक्स करिएगा, नहीं तो इसमें पानी छूट जाएगा। तो इस तरीके से क्रम्बल करते हुए आप मिला लीजिए। इसमें आप थोड़ा सा अदरक लहसुन भी बारीक काट के डाल सकते हैं। तो सारे चीज़ डाल के अच्छे से मिलाने के बाद आप इसके छोटे-छोटे से बॉल बना के तैयार कर लीजिए। आप इसे जितना छोटा बनाइएगा उतना ये kurkura बनेगा और उतना जल्दी ये फ्राई हो जाएगा। तो इस तरीके से मैं बना के तैयार कर लेती हूँ। अचानक कोई मेहमान आ जाए और आपको कुछ समझ में ना आए कि आप क्या नाश्ता दें, तो इस तरीके से आप पाँच मिनट में ये नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं और उन्हें सर्व कर सकते हैं, उन्हें बहुत पसंद आएगा। तो ये देखिए मैं सारा बना के तैयार कर ली। अब मैं इसको फ्राई कर लूँगी। तो फ्राई करने के लिए तेल मैं गर्म होने के लिए डाल दी थी। तेल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करिएगा, मीडियम गर्म करिएगा। और इसमें एक एक करके जितना एक बैच में आ जाए उतना आप डाल दीजिए और इसे उलट पलट के तीन चार मिनट में ही ये बढ़िया से फ्राई हो जाता है। क्योंकि ये बहुत छोटा है तो इसे फ्राई होने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, तीन से चार मिनट में एकदम क्रिस्पी होके तैयार हो जाता है। तो इस तरीके से उलट पलट के मैं इसे फ्राई कर लेती हूँ।
गैस का फ्लेम मीडियम ही रखिएगा, नहीं तो ये ऊपर से जल्दी से कलर आ जाएगा और ऊपर से क्रिस्पी हो जाएगा और अंदर से पकेगा नहीं बढ़िया से। तो इसलिए गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखिएगा और इसे तीन चार मिनट के लिए फ्राई कर लीजिएगा या तब तक फ्राई कर लीजिएगा जब तक ये बढ़िया से ऊपर से क्रिस्पी ना हो जाए और बढ़िया इस पर कलर ना आ जाए। तो ये देखिए बढ़िया से इस पर कलर आ गया है और तीन से चार मिनट के ही आसपास हुआ है, इस पर बढ़िया सा कलर आ गया है, एकदम क्रिस्पी बन के तैयार हो गया है। इसे मैं निकाल लेती हूँ और बाकी का जो बचा हुआ है उसे भी हम फ्राई होने के लिए डाल देंगे और उसे भी इसी तरीके से तीन चार मिनट के लिए बढ़िया से फ्राई करके और क्रिस्पी होने के बाद निकाल लेंगे। तो इस तरीके से एकदम गर्मा गर्म क्रिस्पी नाश्ता बनके तैयार है सिर्फ पाँच मिनट में। तो ये देखिए हमारा नाश्ता बन गया है। इसे मैं सर्व कर रही हूँ टमाटो केचप के साथ। आप हरी चटनी या टमाटो केचप के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत जल्दी बन जाता है और एकदम क्रिस्पी बनता है। इसे आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, सभी को बहुत पसंद आएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।